ट्रैफो डेटा bill gates का पहला कंपनी जो कि ट्रैफिक सिग्नल्स का डेटा एनालाइज करके रिपोर्टिंग फॉर्मेट में ट्रैफिक इंजीनियर्स को प्रोवाइड करता था। जिस दिन ट्रैफिक डिपार्टमेंट के सामने वो ये प्रोडक्ट प्रेजेंट करने गए, ये प्रोडक्ट चला ही नहीं और इनकी पहली कंपनी चालू होने से पहले ही खत्म हो गई। akio morita, Soni कंपनी के फाउंडर, इनका पहला प्रोडक्ट था राइस कुकर जो कि राइस के साथ ही जल गया। Evan Williams, co founder of Twitter, Twitter के पहले इन्होंने अपना पॉडकास्टिंग प्लेटफॉर्म क्रिएट किया, पर कंपनी लॉन्च होने के कुछ ही दिनों में एप्पल ने आईट्यून्स स्टोर में पॉडकास्ट सेक्शन ऐड कर दिया और रातों रात इनको अपनी कंपनी बंद करनी पड़ी। Reid Hoffman, founder of LinkedIn, LinkedIn से पहले और पेपाल एंड एयरबीएनबी में इन्वेस्ट करने से पहले इन्होंने सोशल नेट और online dating social networking sites बनाई जो कि बुरी तरह से फेल हो गई। अमेजॉन के पहले jeff bezos ने भी कई सारी आइडियाज ट्राई की और उसमें वो फेल हो गए। उन्होंने एक ऑक्शन साइट भी बनाई थी पर उसमें भी वो फेल हो गए। ऐसा ना जाने कितनी सारी स्टोरीज है जो अगर बताने लग जाऊं तो ये वीडियो घंटा खत्म नहीं होगा। दोस्तों, अभी जिन लोगों का मैंने नाम लिया उनको हम जानते हैं उनके एक सक्सेस की वजह से, और ऊपर उनके फेलियर्स मैंने इसलिए बताया क्योंकि कितना भी बड़ा कितना भी सक्सेसफुल बंदा हो, उसके पीछे जो बैकअप होता है, उसके अंदर जो कॉन्फिडेंस आता है, जो नेवर गिव अप एटीट्यूड आता है, वो इन फेलियर्स से ही आता है। क्योंकि दोस्त इस बात को समझो कि आप कभी फेल नहीं होते, फेल होती है आपकी कोशिश जो कि 100 बार वापस की जा सकती है, और कामयाबी के लिए ये कोशिश सिर्फ एक बार सही होने की जरूरत है। दोस्तों, मैंने मेरे लाइफ में कॉलेज पीरियड से लेकर अब तक छोटे मोटे मिलाकर 8 स्टार्टअप स्टार्ट किए थे। उनमें से पहले 5 स्टार्टअप पहले 2 महीने के अंदर ही फेल हो गए। यही नहीं, एक किस्सा बताता हूं मैं आपको। जब मैंने मेरा पहला स्टार्टअप शुरू किया था तब बिजनेस मॉडल बनाने से पहले मैंने विजिटिंग कार्ड बना लिए थे। ऐसी कई मिस्टेक्स मैंने की जिसकी वजह से अल्टीमेटली मेरे स्टार्टअप्स फेल होते गए। पर धीरे धीरे मुझे समझ में आने लगा कि क्या करने से ज्यादा क्या नहीं करना है, और जब चीजें समझ में आने लगी तो ऑटोमेटिकली मेरा हर आइडिया काम करने लगा और मेरी बैक टू बैक 3 कंपनी सक्सेसफुल हो गई। दोस्तों याद रखना, जिंदगी में Failure का इंपॉर्टेंस सक्सेस से ज्यादा है, जब तक कि आप उस Failure से कुछ ना कुछ सीख रहे हो। पर साला हम गलती ये करते हैं कि फेल होने के बाद क्या गलत हुआ ये ढूंढने की बजाय किसकी वजह से फेल हुए ये ढूंढने लगते हैं, और इसी वजह से हम हमारी Failure से कभी कुछ सीख नहीं पाते। यार अगर अपने सक्सेस का क्रेडिट हम खुद को, खुद की मेहनत को देते हैं तो हमारे Failure की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हमें खुद लेनी चाहिए। और याद रखना, Failure वो नहीं जो फेल हुआ, Failure तो वो है जो अपने Failure से कभी कुछ सीखा ही नहीं। क्योंकि सक्सेस का एक सिंपल सा रूल है कि जब तक आप जो भी करना चाहते हो उसको अंदर बाहर से नहीं जान लेते, आप सक्सेस तक नहीं पहुंच पाओगे। और इसीलिए हर एक नए काम में हम शुरुआत में फेल होते ही है। बचपन में जब हम साइकिल सीख रहे थे तो सीखते सीखते कितनी बार गिरे थे हम, कई बार, पर गिरकर भी हमने वो जिद नहीं छोड़ी और आखिरकार हम साइकिल सीख गए। पर जैसे जैसे हम बड़े होते गए हमारे अंदर कोशिश करने की जो काबिलियत थी वो कम होने लगी, और एक वक्त तो ऐसा आ गया कि हम किसी भी चीज में एक बार फेल हो गए तो वहां कोशिश करना ही हमने छोड़ दिया।
इसीलिए किसी भी चीज को, किसी भी काम को तब तक मत छोड़ो जब तक आप वहां 20 से 25 बार फेल ना हो जाओ, और हर बार सीखो कि पिछली बार गलती कहां हुई। I can guarantee most of the cases में 25 बार फेल होने की नौबत ही नहीं आएगी, उससे पहले ही कामयाबी तुम्हारे कदमों में होगी। किसी महापुरुष ने कहा है कि कामयाबी के लिए क्या करना है उससे ज्यादा क्या नहीं करना है, ये चीज तुम्हें पता होनी चाहिए, और वो सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस और Failure से पता चलती है। तो यार देर किस बात की, जो भी कुछ दिमाग में है साला एक्शन लो। फेल हो गए तो हो गए, पर उससे जो सीखोगे ना वही तुम्हारे सक्सेस का फाउंडेशन है, जहां तुम्हारे कामयाबी की बिल्डिंग बनेगी। क्योंकि अगर एक बार फेल होकर तुम चीजें छोड़ने लगे तो जिंदगी कम पड़ जाएगी पर कामयाबी नहीं मिलेगी। ब्रूसली का एक बहुत ही फेमस कोट है, I am not afraid of a person who knows 10,000 kicks, but I am afraid of a person who knows one kick but practiced it for 10,000 times. इसका एक सिंपल सा मतलब है कि यह जरूरी नहीं है कि आपको कितनी चीजें आती है, जरूरी यह है कि आपको कोई एक चीज कितने अच्छे से आती है। तो उस एक चीज पे फोकस करो, चाहे कितनी बार फेल हो जाओ उसको छोड़ो मत, क्योंकि बॉस Failure से डरना नहीं है, Failure से लड़ना है, Failure से सीखना है, क्योंकि यही चीज आपको पहचान और सक्सेस दोनों दिलाएगी। This is Mangesh from the Willpower Star, signing off for the day. Bye bye.